नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टॉक बिजनेस एप्लीकेशन में। आज हम इस वीडियो के माध्यम से येस बैंक के स्टॉक का एनालिसिस करेंगे, जो कि डेली ही पाँच परसेंट अपसाइड के साथ क्लोजिंग दे रहा है और इसका करंट सीएमपी जो है, करंट मार्केट प्राइस जो आ रहा है, इसका सोलह रुपये पच्चीस पैसे का आ रहा है। अगर आपके पास येस बैंक का स्टॉक है तो आपको इसमें होल्ड करना चाहिए या इस स्टॉक को सेल करना चाहिए, या अगर आपके पास स्टॉक नहीं है तो, तो इसमें आपको पोजीशन बनाना चाहिए। अगर आपको पोजीशन बनाना है तो किस प्राइस पे आपको इसमें पोजीशन बनाना है, इसकी संपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। दोस्तों, अगर आपने अभी तक स्टॉक बिजनेस एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया है तो आप प्ले स्टोर पे जाके स्टॉक बिजनेस एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए और स्टॉक बिज की सुपर पावर स्ट्रेटेजी दूज का चांद उसको ज्वाइन कीजिए और शानदार अर्निंग करने वाली स्ट्रेटेजी को लीजिए, सीखिए और शानदार प्रॉफिट कमाइए। अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक के सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए ताकि आपको भविष्य में Stock Market से संबंधित अपडेट समय से पहले मिलते रहे। तो दोस्तों, आइए हम स्टॉक जो येस बैंक का है इसका एनालिसिस करते हैं, पूरी जानकारी बताते हैं, इसके पीछे की क्या स्टोरी है, ये सारी स्टोरी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे कि येस बैंक के स्टॉक में जो अभी तेज़ी देखने को मिल रही है इसके पीछे की वजह क्या है, क्या कारण है जो स्टॉक में अचानक इतनी तेज़ी आ गई, जो कि स्टॉक जब इसका एफपीओ आया था तब भी इसने इतनी तेज़ी नहीं बताई, तो इसका क्या कारण है, इसकी हम पूरी चर्चा आपको स्टॉक के चार्ट पैटर्न पे बताएंगे, पूरी जानकारी आपको बताएंगे। तो आइए हम चार्ट की ओर बढ़ते हैं और इसका ही पूरी इन्फॉर्मेशन आपको बताते हैं। वीडियो की ओर आगे बढ़े इससे पहले मैं आपके लिए खास जानकारी बताना चाहूँगा। अगर आप Stock Market में नए हैं या पुराने हैं, इस बात से फ़र्क नहीं पड़ता, फ़र्क पड़ता है आपके पास नॉलेज से कि आपके पास कितना नॉलेज है, या आप अगर Stock Market में इंटरडे में नुकसान कर रहे हैं या पोजीशन अगर आपके पास है, पोजीशन में भी आपको नुकसान हो रहा है तो इसके पीछे की क्या वजह है। अगर आप फ्यूचर एंड ऑप्शन में काम करते हैं वहाँ भी अगर आपको नुकसान हो रहा है तो हमको नुकसान के पीछे की वजह जानना चाहिए कि हमको नुकसान क्यों हो रहा है, क्या कारण है, कहाँ पे हम गलती करते हैं, जहाँ पे हम जो भी स्टॉक बाय करते हैं वो नीचे चले जाता है, तो इसकी क्या खासियत है, क्या इसके अंदर प्रॉब्लम है। तो उस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए स्टॉक बिज पे दूसरे चांद हाई प्रॉफिटेबल स्ट्रेटेजी अवेलेबल है, जिसमें आप ले सकते हो, सीख सकते हो, शानदार अर्निंग कर सकते हो। इस स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग अगर आप काम करते हो तो आप MULTIBAGGER जैसे स्टॉक का सिलेक्शन भी कर सकते हो, जो कि छः महीने में आपके कैपिटल को डबल करने की ताकत रखते हैं। तो इसका लाइव प्रूफ पूरा की पूरा हमारा जो यूट्यूब का चैनल है उसके ऊपर अवेलेबल है, आप इसका प्रूफ लाइव प्रूफ भी देख सकते हो। और अगर आपको ज़्यादा ही लाइव प्रूफ चाहिए तो आप स्टॉक बिजनेस एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए। बेच सेक्शन में स्टॉक बिज की डायमंड कॉल्स है, उसको आप देख सकते हो, उसमें सारे आपको जानकारी मिल जाएंगी कि किस प्रकार के कॉल्स होते हैं और किस प्रकार से हम इसमें काम कर सकते हैं।
येस बैंक का चार्ट लगा लिया है जो कि डेली टाइम फ्रेम का है। यहाँ पे हर एक कैंडल एक दिन को रिप्रेजेंट करती है, जैसा कि आपको दिखाई दे रही होंगी। यहाँ पे बहुत सी रेड और बहुत सी ग्रीन कैंडल्स बनी हुई है, ये सारी कैंडल्स एक दिन को रिप्रेजेंट करती है। तो सबसे पहले हम इसके पीछे स्टोरी बताएंगे कि इसके पीछे क्या स्टोरी थी जो स्टॉक ने सडनली अपसाइड लिया है। तो जब येस बैंक का एफपीओ आया था तब ये येस बैंक का भाव चल रहा था बीस रुपये के आसपास। हमने इसके ऊपर एक वीडियो कवर किया हुआ है जो कि आपको आई बटन पे मिल जाएगा या आप हमारे वीडियो सेक्शन में जाके इस वीडियो को देख सकते हैं। उस समय हमने कहा था कि आप येस बैंक के आई एफ पी ओ को अवॉइड कीजिए, येस बैंक के एफपीओ में आपको पैसा नहीं लगाना है, ये एक जाल बुन रहा है और आपका पैसा इसमें डूब सकता है, इसलिए आपको इस एफपीओ को अवॉइड कर देना चाहिए। इसका वीडियो हमने पूरा कवर किया हुआ है, पूरा बताया हुआ है। येस बैंक जब एफपीओ लेके आया था तो ये पंद्रह हज़ार करोड़ का एफपीओ लेके आया था, मतलब कि ये मार्केट से पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए जुटाना चाह रहा था और इसने पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए जुटाने की इसकी जो स्कीम थी वो भी सफल हुई। इसके पीछे क्या कारण था कि येस बैंक का जब एफपीओ आया तब इसका भाव चल रहा था बीस रुपये के आसपास और इसका जो एफपीओ था ये बारह रुपये से पंद्रह रुपये के आसपास था। जनरली लोगों ने सोचा कि इसमें जो एफपीओ हमको मिल रहा है, अगर हमको अपर प्राइस बैंड पे मिलता है, तेरह रुपये पे मिलता है और हम इसको बीस रुपये का भी हमको येस बैंक का भाव देखने को मिल रहा है, तो हमको सीधा सीधा यहाँ से सात रुपये मतलब कि सात हज़ार का प्रॉफिट हमको हो सकता है। क्योंकि येस बैंक का जो लॉट साइज़ था ये एक हज़ार शेयर्स का था, तो लोगों ने सोचा कि इसमें हमको सात हज़ार रुपये का प्रॉफिट मिल सकता है। लेकिन हमने येस बैंक का चार्ट एनालिसिस करके बता दिया था कि येस बैंक हमको यहाँ पे डिस्काउंट में ओपन होता हुआ नजर आएगा और जो इसका करंट प्राइस पे जो एफपीओ आया है बारह रुपये से तेरह रुपये, ये हमको इसी प्राइस पे खुलता हुआ नजर आएगा या इसके नीचे भी एफपीओ हमको लिस्ट होता हुआ नजर आएगा। तो जैसा कि हमने बताया था एफपीओ लोअर सर्किट के साथ यहाँ से खुला और इसने अगले दिन ही ग्यारह परसेंट का लोअर सर्किट लगाया और इसका जो एफपीओ था ये पूरा सौ परसेंट सब्सक्राइब हुआ, मतलब कि इसके अंदर जो इसने भी इसके अंदर शेयर्स रखे गए थे पंद्रह हज़ार करोड़ के, उसकी पूरी वसूली येस बैंक ने कर ली और येस बैंक के पास एक मोटा अमाउंट आ गया जो कि पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए का था। इसमें जो प्रमोटर्स ने जो भी माल बेचा उसका तो पूरा पैसा प्रमोटर के पास आ गया, मतलब कि येस बैंक जो घाटे में जा रहा था तो उसके पास येस बैंक ने पूरा रकम जुटा ली। अब क्या हुआ, इस कंडीशन में एक पैनिक की सिचुएशन बनी। सपोज़ आपने एफपीओ में अप्लाई किया होगा तो आपके पास जब एफपीओ नीचे लिस्ट हुआ और इसने जब लोअर सर्किट लगाया था तो आपने सोचा कि येस बैंक का आपने जो लोअर प्राइस देखा था पाँच रुपये का, तो आपने सोचा होगा कि इसको यहाँ पे बेच देना चाहिए, नहीं तो अगर ये पाँच रुपये का हो गया तो अभी जो हमारे पास जो कैपिटल है ये कैपिटल भी हमारे पास नहीं बचेगा। बहुत से बहुत से लोगों ने क्या हुआ, पैनिक होके येस बैंक का स्टॉक को खाली कर दिया, येस बैंक का स्टॉक बेच दिया जो कि ग्यारह रुपये के भाव में बिक गया होगा और प्रमोटर ने वो माल को वापस खरीद लिया। अब जब ये येस बैंक का स्टॉक वहाँ से हल्का हुआ तो येस बैंक में एक अपसाइड आना चालू हुआ और अपसाइड से साथ साथ येस बैंक ऊपर जाने लग गया। तो अब येस बैंक जो ऊपर जा रहा है तब हमने इसकी कॉल्स प्रोवाइड की थी। आप हमारा वीडियो जो है यूट्यूब पे हमारा वीडियो अवेलेबल है। हमने चौदह रुपये बीस पैसे पे येस बैंक को बाय करने की सलाह दी थी और इसका जो टारगेट हमने बताया था सत्तर रुपये पचास पैसे का हमने टारगेट बताया था और बीस रुपये का हमने टारगेट बताया था।
तो इसमें अब हम देखते हैं कि इसमें जो टारगेट हमको आ रहे हैं, किस प्रकार से हम इसमें टारगेट को प्रेडिक्ट कर सकते हैं, किस प्रकार से देख सकते हैं। तो आपको इसमें दिख रहा होगा कि येस बैंक का जो स्टॉक है, यहाँ पे इसने कंसोलिडेशन दिखाया था इस भाव पे। इस भाव पे क्या हुआ कि जो बियर्स थे और जो बेर बुल्स थे उन्होंने उनमें काफ़ी फाइटिंग हुई। मतलब कि one two three four five six six दिन तक के इन लोगों में काफ़ी फाइटिंग चलते रही। इसमें तो देखने को क्या हुआ कि जो बुल्स थे वो हॉबी हुए और यहाँ पे स्टॉक ने एक अप ट्रेंड बनाया और स्टॉक जो है कि ऊपर की ओर निकला। तो यहाँ से इसने एक ग्रोथ बनाई। हमने जब स्टॉक को यहाँ से प्रोडिक्ट किया तब हमने इसको बताया कि आप चौदह रुपये बीस पैसे के भाव पे आप इस स्टॉक को लीजिए और उसका जो टारगेट है सत्रह रुपये पचास पैसे का हमको हाल ही में देखने को मिलेगा और आने वाले समय में हमको बीस रुपये तक के इसमें टारगेट देखने को मिल सकते हैं। तो आप देख सकते हो कि चौदह रुपये से स्टॉक अभी सोलह रुपये पच्चीस पैसे पे बंद हुआ है और आगे आने वाले समय में ये स्टॉक बीस रुपये के भाव भी हमको जल्दी ही दिखा देगा। तो अगर आपके पास येस बैंक का स्टॉक है तो आपको इसका जो लोअर सर्किट है उसके आसपास का आपको इसमें स्टॉप लॉस को लगा लेना चाहिए और उसको लगा के आपको पोजीशन को होल्ड करना चाहिए। और इसमें जो नई पोजीशन है, अगर स्टॉक इसका अपसाइड होता है तो आप इसमें अगर इसका लोअर सर्किट का आप इसमें स्टॉप लॉस लगा के इसमें आप पोजीशन ले सकते हो, क्योंकि जो सर्किट के ऊपर स्टॉक चलते हैं उसमें हमको अगर नीचे क्लोजिंग होता है तो हमको अगले दिन ये स्टॉक लोअर सर्किट पे क्लोज होता हुआ नजर आता है। फिलहाल में येस बैंक में जो बाइंग देखने को मिल रही है ये अभी फ़िलहाल में आठ करोड़ से ऊपर शेयर्स की बाइंग इसके अंदर देखने को मिल रही थी। काफ़ी अच्छा इसके अंदर हमको मोमेंटम नजर आ सकता है। आने वाले समय में येस बैंक जो है ये हमको सत्रह रुपये पचास पैसे, उसके बाद बीस रुपये, उसके बाद हमको जो भाव है इसका बाईस रुपये से लेके हमको पच्चीस रुपये के भाव भी ये स्टॉक में हमको देखने को मिल सकते हैं। तो फिलहाल में आप येस बैंक में लोअर सर्किट का आप इसमें स्टॉप लॉस लगा के इस पोजीशन को आप होल्ड कर सकते हो और आप इस पोजीशन को आगे लेके जा सकते हो। और आपको एक ख़ास बात मैं बताना चाहूँगा कि आगे जो स्टॉक जो अपसाइड में जाने वाले हैं वो कौन से स्टॉक है, उनकी जानकारी मैं आपको इसमें बताना चाहूँगा। दोस्तों ये रेमंड का स्टॉक है जो कि आगे आने वाले समय में हमको काफ़ी अच्छा शानदार प्रॉफिट दे सकता है। रेमंड अभी इस समय चल रहा है दो सौ अठहत्तर रुपये का भाव हमको इसमें देखने को मिल रहा है। आने वाले समय में रेमंड का जो स्टॉक है ये दो सौ नब्बे से लेके तीन सौ रुपये के प्राइस हमको इसमें आसानी से देखने को मिल सकते हैं। अगर आप रेमंड का स्टॉक यहाँ से बाय करते हो दो सौ अठहत्तर रुपये के भाव से, तो आप इसको तीन सौ रुपये के टारगेट के साथ आप इसमें बेच सकते हो। मतलब कि आप दो सौ नब्बे से लेकर तीन सौ रुपये का इसमें टारगेट मेंशन कर सकते हो। साथ ही आप इसमें स्टॉप लॉस जो है दो सौ उनसत्तर रुपये का आपको स्टॉप लॉस इसमें मेंशन कर लेना चाहिए, क्योंकि स्टॉप लॉस लगाना काफ़ी ज़रूरी होता है। जैसा कि अभी यहाँ पे रेमंड हमको अच्छा नज़र आ रहा है तो आप रेमंड में अपनी पोजीशन लेके जा सकते हो और आप इसमें तीन सौ रुपये के टारगेट के साथ इस पोजीशन ले को आप होल्ड कर सकते हो। उम्मीद अगर आप शेयर बाजार की सुपर अर्निंग स्ट्रेटेजी सीखना चाहते हो जिसमें आपको लॉस की झंझट बिल्कुल नहीं रहेंगी, तो आप इसे गोल्ड के जैसे शेयर को अपने पोर्टफोलियो में रखना चाहते हो तो स्टॉक बिजनेस की सुपर अर्निंग स्ट्रेटेजी जिसका नाम है दूज का चांद, वो आप स्टॉक बिजनेस एप्लीकेशन पर ले सकते हो, जिसके लिए कि ई एम आई भी अवेलेबल है। आप ई एम आई से भी इस स्ट्रेटेजी को सीख सकते हो और अगर इसकी जानकारी के लिए आप व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट करके आप इसकी जानकारी ले सकते हो। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो और जानकारी आपको पसंद आई होंगी। तो आप बने रहिए स्टॉक बिजनेस के साथ। चैनल को लाइक नहीं किया हो तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए। Thanks, thanks for watching.